जय हिंद दोस्तों, बात करने वाले हैं Navy Agniveer SSR and MR की रिजल्ट डेट के बारे में। रिजल्ट कब तक आएगा, expected cut off state wise कितना रहने वाला है और स्टेट टू एग्ज़ाम से रिलेटेड जो रिटन एग्ज़ाम होगा वो ऑफलाइन होगा, उससे रिलेटेड निगेटिव मार्किंग रहेगी या नहीं रहेगी, एंड स्टेट टू के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो इम्पोर्टेंट हैं जिनके बिना आप एंट्री नहीं कर सकते। तो इस वीडियो में बहुत अच्छे से अपन जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे स्टेज टू रिटन एग्जामिनेशन की। तो रिटन एग्जामिनेशन में क्या क्या होगा फ्रेंड्स, रिटन एग्जामिनेशन सेम आपका ऑफलाइन होगा और इस ऑफलाइन एग्ज़ाम में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती। तो आपके लिए एक प्लस पॉइंट है कि आप सभी क्वेश्चन अटेम्प्ट अच्छे से कर सकते हो और आप इसी के ऊपर जो मेरिट बनेगी वो इसी एग्ज़ाम के ऊपर बनने वाली है, आपके स्टेज वन से कोई लेना देना नहीं है। और उसके बाद फ्रेंड्स बात करेंगे पीएफटी की। तो पीएफटी आपके सामने यहाँ पे दिखा ही है। जेंडर मेल के लिए आप 1.6 किलोमीटर की रन 6 मिनट 30 सेकंड में है और साथ ही फीमेल के लिए 8 मिनट में है, ठीक है। बात करें स्क्वाट्स की यानी उठक बैठक की, तो मेल के लिए 20 है, फीमेल के लिए 15 है। एंड पुशअप की बात करें तो मेल के लिए 12 हैं एंड फीमेल के लिए नहीं है। एंड बेंट नी सिटअप्स की बात करें तो फीमेल के लिए 10 है, मेल के लिए नहीं है। तो ये हो गया फ्रेंड्स फिजिकल स्टैंडर्ड। उसके बाद हम देखेंगे डॉक्यूमेंट्स। तो फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो आपने अपलोड किए थे ऑनलाइन एप्लीकेशन जब आपने फिल की थी उस टाइम पे जो डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किए थे वो आपके पास होना चाहिए। जैसे कि ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपके टेंथ ट्वेल्थ के जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट, मार्कशीट ये होना चाहिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपका ओरिजिनल होना चाहिए और जिस बंदे के पास एनसीसी सर्टिफिकेट था वो आपके पास है तो वो भी आपको लेके जाना है अगर आपने ऑनलाइन जब भरा था फॉर्म उसमें अपलोड किया है तो, ठीक है। अगर फ्रेंड्स ये सारी जो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स में जो आपने फिल किया था उस टाइम पे अगर डॉक्यूमेंट्स मैच नहीं होगा या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, तो आपका जो है कैंडिडेचर will be cancelled यहाँ पे दे रखा है। अगर आपकी कोई भी डॉक्यूमेंट्स में कोई प्रॉब्लम होगी तो आपका किसी भी स्टेज पर आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे रिजल्ट्स की, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे फ्रेंड्स। रिजल्ट्स जो है आपका ऑफिशियली जो नोटिफिकेशन में दे रखा है वो आपका टेंटेटिवली आफ्टर थर्टी डेज दे रखा है, यानी आपके एग्ज़ाम के तीस दिन बाद का दे रखा है, विद इन थर्टी डेज नहीं है। तो आपका एग्ज़ाम जो है नाइन नाइन फाइव को ख़त्म हुए हैं, ठीक है। तो इसके थर्टी डेज बाद आप जोड़ सकते हैं, तो वही समथिंग बारह मार्च तक आपका रिजल्ट आना चाहिए, यानी दस से बारह के बीच में आपका रिजल्ट आएगा। ये आपका थर्टी डेज के बाद, एक दो दिन लेट भी हो सकता है क्योंकि ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, टेंटेटिवली दिया है यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपका रिजल्ट का हो गया, आपका दस से बारह मार्च के साथ आपका रिजल्ट आ जाएगा।
उसके बाद friends expected cut off, expected cut off जो है आपका स्टेट वाइज कट ऑफ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कट ऑफ बताना बहुत मुश्किल हो सकता है, ठीक है। तो अभी कट ऑफ नहीं बता सकते क्योंकि सभी स्टेट का अलग अलग कट ऑफ जाएगा। तो आप एक बार अपना कमेंट करके बताइए कौन कौन से स्टेट से हो आप और कितने आपने अटेम्प्ट किए हैं। फिर उसके बाद हम एक सर्वे करने के बाद डिसाइड करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स।